Hello everyone, welcome back to my channel. So ये काफ़ी पुराना कंटेनर मेरे घर पे रखा हुआ था। मैंने माँ को बोला इसको हटा देते हैं, एंड she replied no, इस घर से अगर कुछ भी बाहर जाएगा तो वो हो तुम, इससे अच्छा है आप इसको ऐसे ही देखें। और मैं इसको ऐसे देख नहीं सकती थी। So after thinking a lot मैंने इसको डेकोरेट करना स्टार्ट कर दिया। सो, ये तो थी इसके पीछे की कहानी। अब चलते हैं अपने diy की तरफ। सो, इस कंटेनर पे मैंने सबसे पहले प्राइमर अप्लाई किया है। प्राइमर अप्लाई करने के बाद मैंने इस पर पेंट किया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर वॉल पुट्टी लिया है। वॉल पुट्टी में मैंने थोड़ा सा फेविकोल एंड कलर मिक्स किया है। अब मैं इस मिक्सचर को रेडी करने के बाद इस स्टेंसिल की हेल्प से कंटेनर पे अप्लाई करना शुरू कर दूँगी। ये स्टेंसिल आपको स्टेशनरी शॉप पर बहुत ईजीली मिल सकता है। इस मिक्सचर को हम इसके ऊपर बहुत अच्छे से फैलाएंगे। नेक्स्ट हम इस स्टेंसिल को धीरे धीरे हटाएंगे। So you can see the texture. हम मास्किंग टेप इसलिए लगाते हैं जिससे हमारा कलर ना फैले। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर ग्लू लिया है। इस ग्लू की हेल्प से मैं अब इस पर फैब्रिक स्टिक कर दूँगी। इस कंटेनर पर फैब्रिक स्टिक करने के लिए आपका ग्लू बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। आप इसको ग्लू गन की हेल्प से भी स्टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं इसके ऊपर ग्लू गन की हेल्प से लेस स्टिक करूँगी। नाउ मैंने टेक्सचर के बीच में मिरर स्टिक कर दिया है। एंड मैं यहाँ पर एक लेस और लगाना चाह रही थी, सो मैंने यहाँ पर एक लेस और स्टिक किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं। इस कंटेनर को हम एज अ सिटिंग स्टूल भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने इस कंटेनर को as a side table use करने का सोचा है। सो, यह मेरा diy complete होता है। You can see how beautiful it is. मैं इस कंटेनर को ऊपर से कवर नहीं कर सकती थी because मुझे इसको एज अ स्टोरेज बॉक्स भी यूज़ करना है, बट मुझे ये ऊपर से भी अच्छा चाहिए था, इसलिए मैंने यहाँ पर ब्राउन कलर का कॉटन फैब्रिक लिया है। इसके अंदर बुकरम डालकर मैंने इसको सिलाई कर लिया है। नेक्स्ट मुझे इसके ऊपर भी कुछ कलाकारी तो चाहिए थी, तो मैंने इसके ऊपर पेंटिंग स्टार्ट कर दी। मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा कलर की ज़रूरत नहीं थी, मैं इस पर सिर्फ वाइट कलर अप्लाई करूँगी।
Next मैं यहाँ पर ब्लॉक पेंटिंग करने वाली हूँ। इसके लिए मैं पफ की हेल्प से इस ब्लॉक पर कलर अप्लाई कर दूँगी। नेक्स्ट मैं इसको फैब्रिक पे पेस्ट कर दूँगी। ब्लॉक पेंटिंग मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया है, so I enjoyed this process a lot. Now you can see the full mat. Next मैं इन दोनों D I Y से अपने रूम का कॉर्नर डेकोरेट करने वाली हूँ, जिसके साथ आपको एक और D I Y देखने को मिलेगा। So here you can go for my next D I Y. Here it is. So guys, please tell me how you liked my video, and if you like my video then please like, share and subscribe my channel. Thank you so much. Bye bye.